Accounting no problem, मैं आपका स्वागत है, मैं हूँ आर्थी Teleprime की इस वीडियो सीरीज के आज के अध्याय में हम आपको बताएंगे Stock Groups में Alter Option के बारे में साथ ही ये बताएंगे कि किसी Stock Group को कैसे Delete करते हैं इसके पहले वाली वीडियो में हमने बताया था Stock Groups कैसे बनाते हैं, यानि कैसे Create करते हैं आएए अब बताते हैं हमने जो Stock Groups बनाए हैं यानि पहले से बने हुए किसी भी Stock Group में कोई भी Changes करना हो तो वो Alter की साहता से कैसे कर सकते हैं यहां हम आपको याद दिला दें कि इस तरह के सभी Options का उप्योग हमने Lages में Alter तथा Delete वाली वीडियो में बताया था लगबग वही तरीका यहां भी लागू होता है फिर भी हम इसे Short में आपको फिर बता देते हैं Stock Groups में Alteration के दो तरीके हैं पहला एक समय में किसी एक Group या सब Group में Alteration करना और दूसरा एक साथ एक से अधिक Groups और सब Groups में Alteration करना आए पहले देखते हैं एक समय में किसी एक Group या सब Group में Alteration कैसे कर सकते हैं अभी हम Gateway of Tally पर हैं यहां दिखाई दे रहे Masters के अंतरगत Alter को Select करें यहां से Stock Groups को Select करें ऐसा करते ही List of Stock Groups आजाएगी आप जिस्क Stock Group को Alter करना चाहते हैं उसे Select करें ऐसा करने पर Stock Group Alteration स्क्रीन आजाएगी जिसमें आपके द्वारा सेलेक किये गए Stock Group की पूरी डिटेल्स दिखाई पड़ेंगी जो आपनी Stock Group बनाते समय दी थी यहां से आप Stock Group के नाम या Under में वो Primary या किसी Ani Group में बना है तो उसे Change कर सकते हैं चलिए अब देखते हैं कि यदि आप किसी Stock Group को Delete याने समाप्त करना चाहते हैं तो वो कैसे कर सकते हैं उसके लिए भी आपको Alter में ही जाना होगा उसके बाद यहां से Stock Group को Select करें ऐसा करते ही List of Stock Groups आ जाएगी आप जिस Stock Group को Delete करना चाहते हैं उसे Select करें ऐसा करने पर Stock Group Alteration स्क्रीन आएगी यहां Alter और D की इसको एक साथ प्रेस करें Delete की छोटी सी विंडो आएगी यहां एक खास बात ध्यान रखें आपने जिस Stock Group में कोई भी Sub Groups या Stock Items बना रखे होंगे उसे आप Delete नहीं कर पाएंगे इसकी पहचान यह है कि जब आप Alter और D की इसको प्रेस करेंगे तो Delete के Message वाली विंडो ही नहीं आएगी और फिर भी यदि आप उसे Delete करना चाहते हैं तो पहले आपको उसके अंदर बनी Sub Groups या Stock Items को Delete करना होगा या उनके Group को बदलना होगा उसके बाद ही आप उस Stock Group को Delete कर पाएंगे देखिए यहां पूछा जा रहा है कि क्या आप इसे Delete करना चाहते हैं यदि Delete करना चाहते हैं तो Y प्रेस करें और यदि नहीं तो N प्रेस करें हम इसे Delete नहीं करना चाहते हैं इसलिए N प्रेस कर रहे हैं चलिए अब हम Stock Groups में Alteration के दूसरे तरीके को देख लेते हैं इसके लिए आपको Chart of Accounts में जाना होगा और यहां से Stock Groups सेलेक करना होगा फिर Multi Masters में जाना होगा List of Multi Masters में Multi Alter सेलेक करना होगा यह यहां पर List of Stock Groups आ रही है इसके अंतरगत भी Alteration के दो तरीके हैं पहला यदि आप किसी एक Stock Groups के अंतरगत बने हुए सब Groups को Alter करना चाहते हैं तो यहां से वो Stock Groups सेलेक करें जिसके अंदर बने हुए सब Groups में Alteration करना है Multi Stock Group Alteration स्क्रीन आ गई है यहां से आप किसी भी Stock Group का नाम या Under में वो जिस भी Group में बना है उसे Change कर सकते हैं साथ ही यदि Should Quantities of Items Be Added को Yes या No करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं हम स्कैप की से वापस List of Stock Groups पर आ गए हैं चलिए अब दूसरा तरीका देख लेते हैं जिसमें हम एक ही बार में कितने भी Stock Groups में चाहे वो Primary Group हो या Sub Group हो उसमें एक साथ Alterations कर सकते हैं उसके लिए All Items सिलेक करना होगा ऐसा करते ही Multi Stock Group Alteration Window आ जाएगी अब आप यहां से जो भी चेंजिस जैसी ग्रूप का नाम या Under में वो जिस भी ग्रूप में बना हुआ है उसे बदलना चाहें तो बदल सकते हैं इस वीडियो में आपने Stock Groups को Alter करने के बारे में समझाया साथ ही यह भी जाना कि किसी Stock Group को Delete कैसे करते हैं Stock Groups के बाद हमें Units को समझना होगा क्योंकि जब Tally में कोई भी Stock Item बनाया जाता है तो समय Stock Item को मापनी की जो भी काई हो वो उसमें जोड़ना ज़रूरी होती है तब ही उस Stock Item का ठीक से उप्यों किया जा सकता है कहने का मतलब यह है कि Stock Items के पहले आपको Units बनाना होती है जो हम आपको अगली वीडियो में बताएंगे और उसके बाद वाली वीडियो में हम Stock Items के अंतरगत आने वाले Create और Alter Options को समझेंगे साथ ही यह भी बताएंगे कि किसी Stock Item को Delete कैसे करते हैं दूस्तों हर वीडियो में हम कुछ नई बातें विस्तार से बताते हैं और बाद में Short में उनका उप्योग करते हैं अगर आप कुछ भी उप्योगी सीखने से वंचित नहीं रहना चाहते हैं तो क्रप्या सभी वीडियो को Order में ही देखें